Hello everyone, welcome back to my channel easy life with Varsha. तो हाजिर हूँ मैं एक नए प्रोडक्ट का review लेकर। आज का जो मेरा प्रोडक्ट है वो थोड़ा सा अलग है। आज जो प्रोडक्ट है वो है exfoliator, जिसका नाम है six A M glow. Six A M glow जो है ये pumpkin extract से बना हुआ है। ये exfoliator है, इसमें सी सॉल्ट है, इसमें शुगर है, pumpkin extract है और काफ़ी ऐसी चीज़ें हैं जिनके बारे में मैं आपको बताऊंगी और बताऊंगी कि ये काम कैसे करता है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले एक बार फिर से बोलना चाहूँगी कि अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करूँ, ये जो है सिक्स ए एम ग्लो, ये एक कोरियन कंपनी है, मेड इन कोरिया है एक्चुअली। तो एक्सफोलिएट प्लस brighter, ये आपकी स्किन को एक्सफोलिएट करता है। Exfoliate triple action brighter exfoliation pumpkin fruit extract. तो ये pumpkin फ्रूट यानी कि pumpkin फ्रूट से उसके एक्सट्रैक्ट से बना हुआ है। तो इसमें सी सॉल्ट है, pumpkin फ्रूट फ्रूट extract है, कैरेट रूट extract है और Squalene है। तो ट्रिपल एक्शन exfoliator that क्या है, chemically and physically buffs away unwanted dead skin cells. इसमें ऐसा मेंशन किया गया है कि ये आपके स्किन पे जो dead skin होती हैं आपके फेस पे या आपके, हाँ, जो dead skin होती है उनको रिमूव करता है, स्किन को आपके पॉलिश करता है। और भी काफ़ी चीज़ें इसमें इंक्लूड हैं, बट जो मेन इंग्रेडिएंट थे वो मैंने आपको बता दिए। सी सॉल्ट जो होता है वो बहुत पुराने समय से हमारी स्किन के लिए, ब्यूटी के लिए इस्तेमाल करते आ रहे हैं हम सब। तो रियल exfoliator है, मैंने एक ही बार अब तक यूज़ किया है और रिज़ल्ट ठीक ठाक है। बहुत ज़्यादा तो मुझे नहीं फ़र्क लगा, लेकिन exfoliator एक्चुअली ये जो dead skin आपके फेस पे हो जाती है, जो गंदगी हो जाती है, वो रिमूव करता है और स्किन आपकी काफ़ी सॉफ्ट और काफ़ी brighter नज़र आती है, इससे काफ़ी brighter लगता है। साथ ही बात करूँ मैं इसके प्राइस की, तो प्राइस जो है वो इसमें मेंशन किया गया है, हाँ प्राइस है नाइन नाइन्टी रुपीज़ का, काफ़ी कॉस्टली है, बट मुझे ये मिली है अमेज़ॉन पे सेवन सेवेंटी वन रुपीज़ पे। तो आप चाहें तो अमेज़ॉन से परचेज़ कर सकते हैं। तो आपको क्या करना है, इसको अप्लाई कैसे करना है, एक पतली सी लेयर आपको आपके फेस पे लगा लेनी है। उसके बाद आपको हल्के हल्के से।
हेलो एवरीवन, आज मैं यूज़ कर रही हूँ 6amglow exfoliator, जो कि बना है squalene and pumpkin fruit extract से। इसमें है पावरफुल antioxidants जो आपकी स्किन को ब्राइटन अप करते हैं, बैलेंस करते हैं, हाइड्रेट रखते हैं, स्किन कॉम्प्लेक्शन को बैलेंस रखते हैं। इसमें है सी सॉल्ट और बीटा कैरोटीन जो आपके एजिंग के साइन को रिड्यूस करते हैं। इसकी एक पतली सी लेयर आपको आपके फेस पे लगा लेना है।
पाँच से सात मिनट तक उसको रब करना है हल्के हाथों से और इसके बाद आपको सिंपल नॉर्मल वाटर से क्लीन कर लेना है। ये रियल exfoliator है, डेड स्किन सेल्स को रिमूव करके स्किन को ब्राइटन अप करता है, सॉफ्ट बनाता है, स्मूथ बनाता है, साथ ही साथ ब्लैक हेड्स वाइट हेड्स की प्रॉब्लम को भी रिमूव करता है।
इसे मसाज करना है, इससे हल्के हल्के से स्किन को रब करना है कम से कम पाँच से सात मिनट तक, और उसके बाद आपको आपको क्लीन कर लेना है, आपके फेस को वॉश कर लेना है। तो इसमें जो आप हफ्ते में इसको यूज़ कैसे करना, हफ्ते में एक से दो बार ही यूज़ कर सकते हैं, इससे ज़्यादा नहीं करना है, एक बार या दो बार यूज़ कीजिए। और बात करूँ इसके टेक्सचर की तो कुछ इस तरीके का है, ये देखिए, जैसे कि ऑरेंज पील ऑफ मास्क होता है उसी तरीके से ये दिखता है और बहुत ही ज़्यादा चिपचिपा है, सी सॉल्ट है। इसके जो पार्टिकल्स हैं मैं आपको बताऊं, इसमें छोटे-छोटे से, ये देखिए छोटे-छोटे से पार्टिकल्स हैं, सी सॉल्ट है शायद, उसकी वजह से ये हाथ में लगते हैं। तो ये आपके स्किन को तो एक्सफोलिएट करता है, ब्राइटर करता है। रिज़ल्ट काफ़ी अच्छा लगा मुझे। और एक और चीज़ मैंने देखी जो कि इसमें मेंशन नहीं किया गया है कि अगर आपको वाइट हेड्स की प्रॉब्लम है आपके स्किन पे, नोज़ एरिया पे हो जाते हैं, चिन एरिया पे हो जाते हैं, तो अगर आपको वाइट हेड्स की प्रॉब्लम है तो वो भी इसके यूज़ के बाद आप पाँच सात मिनट जब रब करते हैं हल्के हाथों से तो वो अपने आप ही रिमूव हो जाते हैं। तो वो इसमें एक्चुअली मेंशन नहीं था, ये मैंने पर्सनली एक्सपीरियंस किया है इसलिए मैं आपको बता रही हूँ। तो देखा जाए तो काफ़ी अच्छा है, आप वीक में एक से दो बार यूज़ कर सकते हैं अगर आप करना चाहें तो। आ, मुझे काफ़ी पसंद आया एक्चुअली। सो प्राइस थोड़ा ज़्यादा लग रहा है बट प्रोडक्ट अच्छा है, आप इस्तेमाल करके देख सकते हैं। Pumpkin extract actually first time मैं यूज़ कर रही हूँ, लेकिन रिज़ल्ट अच्छा है, तो आप चाहें तो यूज़ कीजिए और मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको कैसा लगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, have a nice day.